तो हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं Color Application Technique के बारे में। गाइस, हेयर कलर को किस तरीके से करते हैं, कौन कौन सी शेड हमें करनी चाहिए, ये सब वीडियो मैंने काफ़ी ज़्यादा बनाई हुई है। और आज हम बात करने वाले हैं एप्लीकेशन टेक्निक। गाइस, कलर जब हम करते हैं ना, इसमें काफ़ी ज़्यादा टेक्निक्स होती है। इसमें छः तरीके की टेक्निक्स होती है। उन सबका पहले मैं आपको नेम बता देता हूँ, फिर उसके बारे में जानेंगे कि इसको कैसे किया जाता है। पहला जो टेक्निक होती है हमारी वो होती है डार्कनिंग टेक्निक। दूसरी जो टेक्निक होती है वो होती है हमारी Virgin Hair Technique. और तीसरी जो होती है हमारी होती है वो लिटिल फेडेज टेक्निक। यानी कि ये जो हेयर है उन पर हमें किस तरीके से करना, काम करना है। एक होता है मीडियम फेडेज, एक होता है स्ट्रॉन्ग फेडेज और एक होता है रीग्रोथ। इन सबकी अलग अलग टेक्निक होती है। मैं बताता हूँ ये डार्कनिंग क्या है। जब हम किसी हेयर को डार्क करने वाले होते हैं उसकी हेयर की एप्लीकेशन टेक्निक अलग होती है। अगर हम Virgin हेयर पे कलर की एप्लीकेशन कर रहे हैं तो उसकी टेक्निक अलग होती है। अगर हम किसी लिटिल फेडेज का, मैं आपको बता दूं, आपने किसी क्लाइंट को कलर पहले तीन या चार महीने पहले किया हुआ है या एक दो मंथ पहले किया हुआ है, तो थोड़े से कलर फेड हो जाता है, कलर ना थोड़ा सा फेड हो जाता है, तो उस पर हम एप्लीकेशन किस तरीके से करेंगे उसकी टेक्निक अलग होती है। और मैं आपको बता दूं, जो मीडियम फेडेज होती है, मान लीजिए तीन से चार या पाँच से छः महीने पहले आपने कलर किया था क्लाइंट के हेयर पे, उसकी जो एप्लीकेशन टेक्निक होती है उसकी अलग टेक्निक होती है। और मैं आपको बता दूं, स्ट्रॉन्ग फेडेज यानी कि मान लीजिए नौ से दस मंथ पहले आपने कलर किया था, उसके नौ दस मंथ के बाद आपके पास क्लाइंट आती है, उसकी एप्लीकेशन टेक्निक अलग होती है, उसको बोलते हैं स्ट्रॉन्ग फेडेज हेयर। और होती है रीग्रोथ वन ईयर्स, एक साल पहले क्लाइंट के हेयर पे आपने कलर किया था, वो क्लाइंट आपके पास एक साल के बाद आते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा रीग्रोथ हो जाती है, उसकी एप्लीकेशन टेक्निक्स अलग होती है। तो गाइस, जो मेरे पुराने व्यूवर्स हैं उनको इसके बारे में पता होगा। और ये वीडियो मैं उन आजकल आपको पता ही होगा कि मैं बिगिनर्स पे ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग हमसे जुड़े हैं न्यू न्यू, और जिसने वीडियो अगर जिसको पता है वो एक बार फिर देख सकता है, थोड़ा सा रिवाइज हो जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, पहले हम एप्लीकेशन टेक्निक के बारे में समझेंगे। डार्कनिंग क्या होता है? डार्कनिंग क्या होता है गाइस कि आप मान लीजिए किसी क्लाइंट का हेयर सेवन लेवल का है, उनको अपने हेयर को सिक्स या फाइव कराने हैं, ठीक है। आप ये मान लीजिए कि आप नीचे सात छः पाँच मतलब नीचे जा रहे हो, लिफ्ट होता है ना कि पाँच से सात जाना है तो ये तो लाइट हो गया, आपको नीचे आना है, ठीक है, उसे डार्क बोलते हैं। उसको मतलब किसी हेयर को आप डार्क कर रहे हो, कलर को दबा रहे हो, तो आपको कलर जो बनाना है, इसमें हम कलर की बात नहीं करेंगे कौन सा कलर बनाना है, वो आपकी डिजायर सेट कुछ भी हो सकती है। हम अभी डार्क डार्क कर रहे हैं। ये रूल ये कहता है कि Darkning Technique की एप्लीकेशन होनी चाहिए। फर्स्ट जो एप्लीकेशन होनी चाहिए वो आपकी रूट्स पर होनी चाहिए। देखिए रूट्स पर होनी चाहिए और सबसे पहले आपको रूट्स पे टचअप कर लेना है उस कलर से। Then आपको सेकंड एप्लीकेशन आपको करनी है मिड लेंथ पे, मिड टू एंड्स। हेयर हमेशा तीन पार्ट में होता है, रूट्स, मिड एंड एंड्स, ठीक है। टी टी आई फॉर्मूला लगता है टेक थ्रू इमिडिएटली, यानी कि पहले आपको रूट्स पे लगा लेना है, लगा लेना है, then आपको मिड लेंथ लगा लेना है। अगर गाइस क्लाइंट के हेयर ज़्यादा पोरस है, ठीक है, तो आप इसको मतलब कलर उस टाइम भी लगा सकते हैं। अगर वो उसका आपको पाँच से दस मिनट बचते हैं ना तो एंड्स पे लगा सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपको मोटी मोटी टेक्निक ये सीखनी है कि जब डार्कनिंग करें तो पहले रूट्स पे लगाना है, then आपको एंड्स पे उतार देना है, ठीक है, मिड मिड टू एंड्स पे। अब बात कर लेते हैं अगर आप Virgin हेयर पे कलर कर रहे हो, ठीक है। कितने लोग कहते हैं Virgin हेयर पे कलर आसान होता है, आसान होता है, आसान तो होता है। कभी कभार देखा ना जब आप ग्लोबल करते हो तो रूट्स पे ज़्यादा दिखने लग जाता है, रूट्स पे ज़्यादा दिख रहा है, नीचे कम दिखता है। वो प्रॉब्लम यहीं आती है जिसकी एप्लीकेशन टेक्निक में प्रॉब्लम होती है। तो इसमें देखिए, मान लीजिए किसी को आप 8.3 या 6.3 या 7.3, सेवन जी यानी कि गोल्ड, तो पॉइंट थ्री हमारा गोल्ड होता है। कोई सा भी कलर कर रहे हो Virgin हेयर पे, तो सबसे पहले आपको जो एप्लीकेशन करनी है वो फर्स्ट देखिए आपको मिड टू एंड्स तक करनी है, ठीक है। रूट्स पे पहले नहीं लगाना है, रूट्स पर हमारे हीट होती है, सबसे पहले कलर आता है तो इस पर पहले नहीं लगाना है, वरना रूट्स पर ही ज़्यादा दिखेगा, लेंथ पर आपका कलर इतना नहीं दिखेगा। पहले आपको रूट्स पे लगा लेना है, ठीक है। लगाने के बाद आपको वेट करना है पंद्रह मिनट, ठीक है, पंद्रह मिनट आपको वेट करना है। Then आपको सेकंड एप्लीकेशन जो करनी है वो रूट्स पर करनी है, ठीक है। Then आपको थर्टी फाइव मिनट रखना है और इसमें तो मतलब टाइमिंग दे रखी होती है, बाकी आपको विजुअली चेक करना होता है। मैं आपको हमेशा कहता हूँ फैशन सेट आपको विजुअली चेक करनी है कि कितनी आपको चाहिए, ठीक है। वो आपको एक अप्रोक्स टाइमिंग बताता है, पूरी टाइमिंग नहीं बताता। जैसे स्मूथनिंग क्रीम में लिखा होता है thirty five to forty five, लेकिन आपको विजुअली बॉन्ड चेक करना पड़ता है। तो ऐसे ही आपको कलर में भी आपको चेक करना है। तो इसमें आप ये समझ लीजिए Virgin हेयर पर अगर आप कलर कर रहे हो तो फर्स्ट आपको एप्लीकेशन जो करनी है वो आपको फर्स्ट एप्लीकेशन आपको मिड टू एंड्स पर करनी है, then roots पर करनी है, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं application technique with little fadage. मैंने आपको बताया था कि एक से दो मंथ पहले आपने कलर कलर किया था, क्लाइंट एक दो महीने बाद आते हैं, तो इसका मतलब मान लीजिए कि एक दो महीने बाद यहाँ हमारे के पास आते तो उनकी न्यू ग्रोथ सिर्फ इतनी होगी, बाकी पे नीचे कलर होगा। मान लीजिए सेवन पॉइंट थ्री कलर उनकी एंड्स पर हैगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, <clears throat> अगर क्लाइंट के हेयर पे ग्रे हेयर भी है, ठीक है, वाइट हेयर भी आ रखे है या नहीं आ रखे, उनको सेम कलर कराना है, तो आपको क्या करना है, थर्टी फर्स्ट एप्लीकेशन जो है आपको रूट्स पर करनी है, then आपको एंड्स और मिड टू एंड्स पर करनी है लेंथ पर। क्योंकि गाइस आपको मैं बता दूं, नीचे अगर आपने सेवन पॉइंट थ्री कराई ये तो आपके न्यू ग्रोथ हो गई, ठीक है, इस पर कोई कलर नहीं है, इस पर सेवन पॉइंट थ्री कलर पहले से हैगा। और गाइस मैं आपको बता दूं, इसमें से आपको अप्लाई करना सिर्फ पाँच से दस मिनट के लिए सेवन पॉइंट थ्री अप्लाई करना है, क्योंकि नीचे ऑलरेडी कलर हैगा, सिर्फ रिफ्रेश करना है, ऊपर आपको कलर करना है, ठीक है। तो पहली एप्लीकेशन आपकी रूट्स पर होगी, क्योंकि रूट्स न्यू ग्रोथ है वो डार्क है, ठीक है, वो क्या है, डार्क है। तो आपको देखना दिखाया तो बताया था ना कि डार्क Darkning Technique पे क्या कर रहे होते हैं, फर्स्ट आपको रूट्स पे एप्लीकेशन करनी होती है। इसी तरीके से आपको इधर इसमें लिटिल फेडेज में ऊपर वाले हेयर जो डार्क है, डार्क एरिया पे आप पहले कलर लगाएंगे ताकि वो इवन हो सके, ठीक है। अगर वाइट हेयर है तो आप सेवन पॉइंट थ्री में उसमें फाइव की शेड डाल सकते हैं, या फिर सेवन पॉइंट थ्री में आप फाइव पॉइंट थ्री ऐड कर सकते हैं, ठीक है। आप मिक्सिंग कर सकते हैं, मैंने वीडियो बनाई हुई भी है कि ग्रे कवरेज कैसे करें विथ फैशन शेड के ऊपर। इस टॉपिक में एप्लीकेशन की बात करेंगे। फर्स्ट आपको रूट्स पे करनी है, then आपको लेंथ पे करनी है। लेंथ की टाइमिंग क्या होगी, ये नहीं कि आपने रूट्स पे कंप्लीट करी सीधा लेंथ पर आ गए, नहीं नहीं, वो उसका टाइम होने से पाँच दस मिनट बचे तब आपको वही बाउल वाला कलर नीचे उतार देना है, क्योंकि नीचे पहले ही से ऑलरेडी कलर ट्रीटेड हेयर है, तब जाके कलर आपका इवन होगा। लिटिल फेडेज की टेक्निक आपने जान ली है। अब बात करते हैं मीडियम फेडेज की, ठीक है। तीन से चार महीने पहले आपने कलर करा, तीन से चार महीने बाद क्लाइंट आई है तो उनका कलर नीचे आ जाएगा, वो, वो सेम टेक्निक होगी। फर्स्ट एप्लीकेशन आपको रूट्स पे करनी है, सेकंड एप्लीकेशन आपको नीचे करनी है। लेकिन इसमें क्या होगा, मीडियम फेडेज में क्या होगा, पहले हमने क्या करा था, पाँच से दस मिनट जब वो उसके बचे थे तो पाँच से दस मिनट से एंड्स पे लगाया था, लेकिन इसमें हम एंड्स पे जो होगा लेंथ पर ज़्यादा टाइमिंग रखेंगे पंद्रह से बीस मिनट, क्योंकि तीन चार महीने की बात हो रही है, क्लाइंट का कलर बहुत ज़्यादा नीचे फेड हो गया होगा। तो मीडियम फेडेज है, एप्लीकेशन वही रहेगी, फर्स्ट आपको रूट्स पे करनी है, then आपको लेंथ पर करनी है, लेकिन उसमें आपको टाइमिंग पंद्रह से बीस मिनट रखना है ताकि जो मीडियम फेडेज ज़्यादा हो चुका है वो कलर इवन हो सके। ठीक है, अब बात करते हैं स्ट्रॉन्ग फेडेज की। स्ट्रॉन्ग फेडेज की मतलब आप समझ रहे हो कि क्लाइंट को 9 से 10 महीने पहले कलर किया था, 9 से 10 महीने बाद आया तो काफ़ी न्यू ग्रोथ भी आ गई होगी और कलर काफ़ी ज़्यादा फेड हो गया होगा गाइस। ठीक है, तो इसमें भी सेम एप्लीकेशन करनी है, पहले रूट्स पे करनी है, सेकंड आपको लेंथ पर करनी है, लेकिन T T I T T I technique बोलते हैं इसको, टेक थ्रू इमीडिएटली, यानी कि जैसे ही आपकी एप्लीकेशन रूट्स की ख़त्म होती है तुरंत आपको मिड टू एंड्स लेंथ पर आ जाना है। ऊपर रूट्स की एप्लीकेशन खत्म हुई तुरंत वही कलर नीचे उतार दिया, क्योंकि स्ट्रॉन्ग फेडेज है। पहले हमने 15 से 20 मिनट रखा था, इससे पहले कम रखा था 5 से 10 मिनट, इसमें आपको तुरंत आ जाना है नीचे। ठीक है, एप्लीकेशन ऊपर खत्म हुई तुरंत नीचे आ जाना है। ठीक है, वेट नहीं करना है। अब बात कर लेते हैं application for long re growth. Long re growth का मतलब आप समझ रहे हो, एक साल बाद क्लाइंट आई तो उनका हेयर 3 पार्ट में आपका जो हेयर है अच्छे से बट जाएगा, रूट्स मिड टू एंड्स। तो मान लीजिए जो एंड्स है इस पे ऑलरेडी कलर हो चुका है, क्योंकि एक साल बाद वो एंड्स पर आ गया। ठीक है, यहाँ इतना हेयर आपका ये डार्क है, न्यू ग्रोथ है इतना, रूट्स और मिड, और इतने पे कलर पहले से है। तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। ये हो गया आपका इतना न्यू ग्रोथ यानी कि Virgin हेयर। और Virgin हेयर की एक टेक्निक क्या कहती है, सबसे पहले रूट्स पे नहीं लगाना, सबसे पहले आपको लगाना है मिड लेंथ पर। ठीक है, मिड लेंथ पे लगाने के बाद 15 मिनट वेट करना है, देन आपको लगाना है रूट्स पर। ठीक है, और जो पहले से कलर ट्रीटेड है वो कलर जो लास्ट में है एंड्स पर, उसको लगाना है आपको बाद में, सबसे लास्ट में। पहले आपको मिड पर, फिर रूट्स पर, फिर लेंथ पर। रीग्रोथ टेक्निक है, इतना हेयर वर्जन है तो वर्जन की टेक्निक क्या कहती है मैंने आपको बताया था। ये रहा Virgin हेयर की, फर्स्ट होता है आपका मिड, दूसरा होता है रूट्स। सेम ये यहाँ पर भी ऐसे करना है, इतना हेयर आपका वर्जन है, फर्स्ट होता है आपका मिड और दूसरा होता है आपका रूट्स। फर्स्ट 15 मिनट आपको वेट करना है, देन आपको रूट्स पर आना है, फिर रूट्स पर जो कलर आ जाता है फिर बाद में आपको एंड्स पर वो कलर लगा देना है, तब जाके वो कलर इवन होगा। सो आई होप गाइस आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से एप्लीकेशन टेक्निक होती है और कितने तरीके की टेक्निक होती है। तो ये बिगिनर्स लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाली है, जिनके साथ प्रॉब्लम होती है ना कि रूट्स पे कभी ज़्यादा आ गया, कभी एंड्स पे कलर ज़्यादा आ गया, कभी मिड लेंथ पर दिख रहा है लेकिन एंड्स पे बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, मतलब कलर इवन नहीं दिखता है। तो उसका जो मेन पॉइंट होता है वो यही होता है कि हमारी एप्लीकेशन टेक्निक में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम रहती है, कहीं ना कहीं गड़बड़ रहती है, तो इसी चक्कर में कलर इवन नहीं आता है। सो आई होप गाइस आपको अच्छी वीडियो समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, and don't forget to press the bell icon.